सो आज अपन बात करने वाले हैं प्राइम वीडियो पर अभी कुछ टाइम पहले रिलीज़ हुई एक सीरीज़ के बारे में। इसका नाम है शेल्टर और एक्चुअल में काफ़ी इंटरेस्टिंग सीरीज़ थी ये मेरे हिसाब से। तो चलो बात करते हैं सीरीज़ के बारे में। So let start and welcome to series verse. So कहानी स्टार्ट होती है न्यू जर्सी उन्नीस से, जहां ब्रैड कुछ बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहा होता है और ब्रैड उन्हें एक शेल्टर में ले जाकर उन्हें शेल्टर में बंद कर देता है, जिसका बाद अपने को 25 साल बाद का सीन दिखाते हैं, यानी कि प्रेजेंट टाइम का, बोले तो 2023 का। ब्रैड अपनी फैमिली मिकी और किटी के साथ एक बीच पर होता है और यहाँ पर वो अपनी बहन सीरा से बात कर रहा होता है कि वो अमेरिका वापस आ चुका है और अगर उसे और किटी को कुछ हुआ तो उसके बेटे का ख्याल रखना। ब्रैड को ये डर होता है कि उसकी जान को खतरा है और उसका ये डर सच भी होता है। जब ब्रैड अपनी फैमिली के साथ जा रहा होता है तो उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें किटी और मिक्की बच जाते हैं बट ब्रैड की मौत हो जाती है, जिसका बाद अपने को चार महीने बाद का सीन दिखाते हैं। नौ अब मिकी अपनी आंट सीरा के साथ रहता है। मिकी की मॉम अब भी हॉस्पिटल में होती है और वो सदमे से अब भी जूझ रही होती है, बट मिकी को उनसे मिलने की परमिशन नहीं होती। खैर, तो मिकी के स्कूल का फर्स्ट डे होता है और जब वो स्कूल के लिए जा रहा होता है तो उसे रास्ते में एक घर दिखाई देता है जहाँ वही म्यूजिक चल रहा होता है जो एक्सीडेंट के वक्त उसके डैड चला रहे थे। और तभी मिकी को विंडो पर एक बूढ़ी औरत दिखाई देती है जो उसे देख रही होती है। इसका नाम होता है बैट लेडी। शहर के लोगों का मानना होता है कि बैट लेडी शहर की बुगी मैन है जो रात में बाहर निकलती है और बच्चों को चुराकर उन्हें खा जाती है। हालांकि ऐसा सच में नहीं होता, ये बस कहानियाँ होती है। और ऐसा इसलिए था क्योंकि शहर का एक बच्चा डिलन अचानक गायब हो गया था और लोगों का मानना था कि बैट लेडी ने उसे खा लिया है। खैर, तो स्कूल में मिकी की मुलाकात ट्रॉय और रेचल से होती है और रेचल मिकी को एशले से मिलाती है, जिसका आज स्कूल में फर्स्ट डे होता है। और फिर इन दोनों में थोड़ी बहुत बातचीत होती है और मिकी को पता चलता है कि एशले की डैड की मौत भी चार साल पहले हो गई थी। नौ मिकी एशले को रात में मिलने के लिए बुलाता है और एशले मान जाती है, बट जब मिकी एशले से मिलने कैफ़े पहुंचता है तो एशले वहाँ नहीं आती और वो मिकी के कॉल और मैसेजेस का भी जवाब नहीं दे रही होती। और स्कूल के प्रिंसिपल मिस मार्था से मिकी को पता चलता है कि एशले ने स्कूल से अपना नाम वापस ले लिया है। खैर, तो जब मिकी घर जा रहा होता है तो उसे फिर से उसी घर से वही म्यूजिक सुनाई देती है और जब मिकी उस घर के पास जाता है तो उसे वहाँ बैट लेडी मिलती है और वो मिकी को पहले से जान रही होती है और वो मिकी को बोलती है कि उसके डैड मरे नहीं है, वो अब भी जिंदा है। और फिर वो लेडी घर के अंदर चली जाती है और मिकी दरवाज़ा पीटने लगता है। तभी एमा यहाँ आती है और मिकी उसे बैट लेडी के बारे में बताता है, बट एमा को लगता है कि मिकी झूठ बोल रहा है और उसने किसी से शर्त लगाई होगी इसलिए वो यहाँ पर आया है और मिकी यहाँ से चला जाता है। बट रात में मिकी वापस आता है और बैट लेडी के घर के बाहर चीखने चिल्लाने लगता है। मिकी को जानना होता है कि बैट लेडी को उसके डैड के बारे में कैसे पता चला। तभी यहाँ पर ऑफिसर केन आता है और मिकी को पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाता है और फिर सीरा मिकी को छुड़ाने आती है। यहाँ केन और सीरा एक दूसरे को पहले से जान रहे होते हैं। केन मिकी को वार्न करता है और फिर छोड़ देता है। आगे मिकी सीरा से बैट लेडी के बारे में पूछता है तो सीरा बताती है कि बचपन में उसके डैड भी बैट लेडी के घर के अंदर गए थे क्योंकि लोगों ने उसके डैड को बुली किया था बैट लेडी के डोर को नॉक करने के लिए, बट डोर लॉक नहीं था इसलिए ब्रैड अंदर चला गया। और जब ब्रैड बाहर आया तो पहले जैसा नहीं था, वो बदल चुका था। खैर, तो मिकी अपने फ्रेंड एमा और आर्थर को बताता है कि वो बैट लेडी के घर के बाहर गया था क्योंकि उसे वहाँ एक बूढ़ी औरत मिली थी। जिसके बाद मिकी फिर से बैट लेडी के घर में जाता है, बट यहाँ आर्थर और एमा पहले से उसका वेट कर रहे होते हैं। मिकी इन दोनों को बताता है कि उस औरत ने उसे बताया था कि उसके डैड अब भी जिंदा है, बट उसने उन्हें मरते हुए अपने आंखों के सामने देखा था। देन मिकी घर के अंदर जाता है और आर्थर एमा उसका बाहर वेट करते हैं। तभी यहाँ आर्थर और एमा को एक सनग्लास मैन दिखाई देता है, इसका नाम होता है सिक्स। वहीं मिकी घर के अंदर जाता है और वहाँ सेम म्यूजिक चल रहा होता है और उसमें बटरफ्लाई का सिंबल बना होता है। ऐसा सेम सिंबल मिकी ने एशली के लॉकर में देखा था, जिसे देखकर वो काफ़ी डर गई थी। जिसके बाद मिकी जाकर ये बात एमा और आर्थर को बताता है, बट जैसे ही एमा उस स्टिकर को देखती है वो थोड़ी डर जाती है क्योंकि ऐसा सेम टैटू उसकी बॉडी पर बना होता है। अदर हैंड एक बंदा बैट लेडी से मिलने आता है और उसका नाम होता है मिस्टर वी। और मिस्टर वी बैट लेडी को बोलता है कि उसने एशली को खो दिया, बट वो उसे ढूंढ लेगा, पर बैट लेडी उसे मार देती है। वहीं आर्थर और मिकी एशली के घर पर पहुंचते हैं और अंदर घुसने की कोशिश करते हैं, बट पुलिस इन्हें पकड़ लेती है। बट यहाँ इन्हें पता चलता है कि ये एशली का घर नहीं है, ये डॉक्टर केन का घर है जिस पर किसी ने हमला किया है। सो मिकी और आर्थर को लगता है कि एशली को गायब करने वाला और मिस्टर केन पर हमला करने वाला बंदा एक ही है। और ये दोनों जेल में होते हैं और सीरा इन्हें छुड़ाने आती है। और यहाँ सीरा की मुलाकात हैना से होती है जो केन की वाइफ होती है। सीरा हैना को बताती है कि ब्रैड की मौत के बाद वो वापस मिक्की का ख्याल रखने के लिए आई है। हैना थोड़ी सरप्राइज होती है क्योंकि केन ने उसे सीरा की वापस आने वाली बात नहीं बताई थी। खैर तो सीरा मिकी को बताती है कि उसके डॉक्टर का फ़ोन आया था और परसों उसकी मॉम घर वापस आ रही है। देन मिकी और उसके दोस्त हॉस्पिटल पहुंचते हैं जहां इनकी मुलाकात मिस केंट से होती है। और मिस केंट इन्हें एक बंदे के बारे में बताती है जिसके फेस पर ऑक्टोपस का टैटू बना हुआ था। देन अपने को दिखाते हैं कि मिकी सीरा के साथ अपनी मॉम को लेने पहुंचता है और फिर किटी बाहर आती है और मिकी और सीरा से मिलती है। देन किटी मिकी को स्कूल में ड्रॉप करती है। जहाँ स्कूल में मिकी अपनी और एशली की फोटो देख रहा होता है, तभी वो नोटिस करता है कि एशली किसी को देखकर डर रही होती है और वो ये बात एमा और आर्थर को बताता है। और जब वो लोग उसे चेक करते हैं तो वो एक ऑक्टोफेस वाला बंदा होता है जिसके बारे में मिस कैंट ने इन्हें बताया था। और फिर ये लोग एक टैटू आर्टिस्ट के पास पहुंचते हैं, इसका नाम होता है एजेंट। और एमा एजेंट से पूछते कि इस टैटू को किसने बनाया, पर एजेंट को इस बारे में पता नहीं होता। और फिर एमा एजेंट को उसके बटरफ्लाई के टैटू को निकालने के लिए बोलती है जो कि नहीं निकल रहा होता। एजेंट बोलता है ये परमानेंट नहीं है, ये बस ज़्यादा टिकने वाली इंक से बनाया है, उसने ये पहली बार ट्राई किया है और ये थोड़े दिनों बाद चला जाएगा। और फिर एमा के जाने के बाद एजेंट अपनी एक एल्बम निकालता है और उसमें उसी ऑक्टोफेस वाले बंदे की फ़ोटो होती है और उस फोटो को जला देता है। अदर हैंड मिकी अपने घर पहुंचता है और वो देखता है कि किटी घर पर नहीं है और उसे डॉक्टर का मैसेज मिलता है कि किटी से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। सो मिकी सीरा को मैसेज करता है और फिर ये दोनों किटी के कार को ट्रैक करते हुए एक जगह पर पहुंचते हैं जहाँ उसकी मॉम कोने में बैठकर रो रही होती है। वो बोलती है कि उसने ट्राई किया पर वो नहीं कर पाई। और फिर सीरा और मिकी किटी को दोबारा हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं। अदर हैंड सिक्स मिकी के घर पर आता है और फाइल कॉपी करता है। देन अपने को रेचल को दिखाते हैं जो एशली के लॉकर को ओपन करती है और उसे एक बैग मिलता है जिसमें पैसे और एशली के अलग अलग पासपोर्ट होते हैं। और तभी यहाँ ऑक्टोफेस वाला बंदा आता है और रेचल को पकड़ने की कोशिश करता है, बट रेचल उस पर गन पॉइंट करके वहाँ से भाग जाती है। जिसके बाद अपने को दिखाते हैं कि आर्थर मिकी और एमा को स्कूल के नीचे एक बॉयलर रूम में लेकर आता है आर्थर बताते हैं कि वो डीलन के केस के ऊपर काम कर रहा है और डीलन के गायब होने और एशली के गायब होने का तरीका सेम है और ये दोनों एक ही जगह से गायब हुए हैं, तो ये कोई इंतफाक नहीं हो सकता। और फिर ये तीनों एशली का लॉकर चेक करते हैं पर वो खाली होता है, बट यहाँ एक कैमरा लगा होता है और आर्थर कैमरे के फुटेज को लेकर आता है और फिर ये लोग बारी बारी से कैमरे को चेक करते हैं। सबसे पहले मिकी उसे चेक करता है पर उसे कुछ नहीं मिलता और फिर एमा उसे चेक करती है तो उसे पता चलता है कि एशली स्कूल में किसी से डर कर छिप रही थी। वहीं मिकी के घर पर उसके ग्रैंड पेरेंट्स आए हुए होते हैं और मिकी के घर पर एक छोटी सी पार्टी होती है जिसमें टेलर फैमिली भी आई होती है। हैना सीरा की स्कूल की बेस्ट फ्रेंड थी और इन दोनों का अफेयर चल रहा था, बट किसी वजह से ये दोनों अलग हो गए थे, बट अब ये दोनों फिर से एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। खैर तो मिकी देखता है कि उसके ग्रैंड पेरेंट्स ब्रैड को याद करके रो रहे होते हैं। तभी यहाँ अपने को एक पास्ट को दिखाते हैं जिसमें मिकी अपने डैड के साथ एक जंगल में होता है और यहाँ पर उसकी मॉम भी थी। तभी ब्रैड अपने खून भरे हाथों को धो रहा था और ब्रैड मिकी को बोलता है कि उन्हें अभी घर जाना होगा और वो उनकी मदद करता है जो खुद की मदद नहीं कर पाते, लेकिन कुछ बुराई उनके पीछे हाथ धोकर पड़ जाती है। खैर तो आगे मिकी और उसके दोस्तों को एक सीसीटीवी फुटेज मिलता है जिसमें सेक्स एशली के लॉकर को खोल रहा होता है। ये वही बंदा होता है जिसे एमा और आर्थर ने बैट लेडी के घर के बाहर देखा था। सो मिकी बैट लेडी के घर के बाहर पहुंचता है और सेक्स का पीछा करते हुए एक टनल में पहुंचता है और वहां एक रास्ते से बाहर निकलता है जहां सेक्स पहले से होता है। तभी यहाँ बैट लेडी आती है और बैट लेडी यहाँ पर बोलती है कि उसके प्रिंसिपल ने उसे लीजी नाम की एक लड़की की कहानी सुनाई होगी जिसमें एक नाजी ने 49 लड़कियों में से 43 लड़कियों को मार दिया था, बट उसमें से छह लड़कियां बच गई थी और उन छह लड़कियों में वो भी एक थी और उसी का नाम लीजी है। बैट लेडी बताती कि जिस आदमी ने उन लड़कियों को मारा उसी को मारने के लिए वो ट्रेन में बैठी थी क्योंकि उसने उसके डैड को मारा था। और फिर बैट लेडी मिकी को उस आदमी का फोटो दिखाती है और इस आदमी का नाम होता है लूथर। बैट लेडी बताती है कि अभी तक जिंदा है और उसके डैड इसी के पास है। बट जब मिकी जाकर मिस मार्था से इस बारे में पूछता है तो मिस मार्था बोलती है कि वो इंसान नहीं है। देन अपने को दिखाते हैं कि एमा और आर्थर मिकी को एक फुटेज दिखाते हैं जिसमें रेचल एशली के लॉकर से सामान ले जा रही होती है, जिसके बाद मिकी रेचल से इस बारे में पूछता है, बट रेचल मिकी को उसके घर आने के लिए बोलती है। अदर एंड एक police officer Taylor bat lady के घर पर पहुंचता है। उसे इन्फॉर्मेशन मिली थी कि बैट लेडी के घर के यार्ड में किसी को दफनाया गया है, बट जब टेलर वहां चेक करता है तो वो एक हिरन की बॉडी होती है। बैट लेडी को पता होता है कि ये काम मिस मार्था का है। सो बैट लेडी मार्था से मिलती है और उसे बोलती है कि उसने मिस्टर वी को मारा क्योंकि वो बंदा स्कूल से बच्चों को गायब कर रहा था और अगर उसने आगे से उसके काम में टांग लड़ाई तो उसे अपने आंगन में दफना देगी और उसने उसे अब तक छोड़ा हुआ है क्योंकि वो उसकी दोस्त रही है। वहीं आर्थर को पता चलता है कि डॉक्टर कैंट भी गायब हो चुके हैं और फिर आर्थर और एमा मिस कैंट के ऑफिस में आते हैं और यहाँ पर इन्हें डीलन की एक फाइल मिलती है और इन्हें पता चलता है कि डॉक्टर केंट डीलन के डॉक्टर थे। डीलन डॉक्टर केंट के पास आता था क्योंकि डीलन के डैड उसे बहुत पीटा करते थे और उसे चोट लगी थी। वहीं मिकी रेचल से मिलता है और रेचल से एशली के बारे में पूछता है। रेचल बताते कि एशली एक दिन बहुत परेशान थी, तभी एक गाड़ी में कुछ लोगों ने उसे पकड़ने की कोशिश की बट उसने उसे बचा लिया। जिसके बाद एशली अपने घर जाना चाहती थी बट उसने कहा कि जब तक ये खत्म नहीं हो जाता वो उसके साथ उसके घर में रह सकती है और इसलिए उसने लॉकर से एशली का सामान निकाला था। तभी ऑक्टोफिश वाला बंदा यहाँ आता है और मिकी उसे रोकने की कोशिश करता है और रेचल आकर उस पर गन फायर करती है और वो भाग जाता है।
और फिर मिकी एस्ली के रूम में जाता है, पर एस्ली वहाँ नहीं होती। जिसके बाद मिकी जाकर आर्थर और एमा को सारी बात बताता है। आर्थर मिकी को बताता है कि मिस्टर केंट डिलन के डॉक्टर थे। तभी आर्थर एक फोटो देखता है जिसमें डिलन और मिकी के डैड एक साथ होते हैं और इनकी कोच प्रिंसिपल मार्था होती है। सो आर्थर मिस मार्था के पास आता है और उनसे डिलन के बारे में पूछता है। प्रिंसिपल बताते कि डिलन के डैड उसे बहुत ज़्यादा मारा करते थे, इसलिए वो डिलन को मिस्टर केंट के पास लेकर गई थी ताकि वो डिलन का इलाज कर सके। इसके बाद अपने को दिखाते हैं कि ट्रॉय और मिकी का मैच चल रहा होता है और तभी इन दोनों को झगड़ा हो जाता है और मिकी के नाक से खून बहने लगता है। तभी एमा अपना शर्ट निकालकर मिकी को देती है, बट तभी मिकी एमा के बैक में बटरफ्लाई का टैटू देख लेता है। नौ मिकी को लगता है कि एमा ने असली को गायब किया है या फिर उसे पता है कि असली कहाँ है। सो मिकी और आर्थर एमा का पीछा करते हुए जंगल में एक घर में पहुंचते हैं जो काफ़ी बड़ा होता है, बट एमा को पता चल जाता है कि ये दोनों उसका पीछा कर रहे हैं और फिर एमा इन्हें अपने घर के अंदर लेकर जाती है और इन्हें पता चलता है कि एमा एंजेलिका की बेटी है, ये एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस है और आर्थर पहले से ही उनका बहुत बड़ा वाला फ़ैन होता है। और फिर मिकी एमा से उसके टैटू के बारे में पूछता है। एमा बताती कि वो टैटू बनवाती रहती है बट हर बार वो मिट जाता है, पर ये टैटू नहीं मिट रहा है। उसके दोस्त ने बताया था कि इस बटरफ्लाई का नाम एबियोना है और मिकी बताता है कि एबियोना एक ट्रस्ट है जहां उसके पेरेंट्स काम किया करते थे। और फिर ये लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग एजेंट के पास जाएंगे और फिर आर्थर और मिकी एजेंट के पास आते हैं और आर्थर एक टैटू बनवाता है। तब तक मिकी जाकर उस शॉप की छानबीन करने लगता है और मिकी को एक फ़ोटो मिलती है जिसमें उसके डैड और ऑक्टोफिश वाला बंदा एक साथ होते हैं। और फिर मिकी ये बात रेचल और आर्थर को बताता है। मिकी रेचल को बोलता है कि उसे गाड़ी का नंबर याद है तो वो ट्रॉय के पास जाकर उसके डैड के कंप्यूटर से पता करने की कोशिश करे कि वो गाड़ी किसके नाम पर रजिस्टर्ड है। Then Rachel Troy से मिलती है और उसे उसके डैड के कंप्यूटर से गाड़ी का डेटा निकालने के लिए बोलती है। पहले तो ट्रॉय मना करता है, सो रेचल उसे बताते कि मिकी उसके पास इसलिए आता है ताकि वो एस्ली को ढूंढ सके और फिर ट्रॉय ये काम करने के लिए तैयार हो जाता है। वहीं आर्थर और एमा उस हॉस्पिटल में जाते हैं जहाँ केंट को रखा गया था, बट वो लोग देखते हैं कि कुछ लोग आकर केंट को अपने साथ ले जाते हैं। वहीं मिकी को भी ऑक्टोफिश वाले बंदे की गाड़ी की डिटेल्स मिल जाती है, जहाँ से मिकी और रेचल उसका पीछा करते हुए एक बार के अंदर पहुंच जाते हैं। बट वहाँ काफ़ी लोग होते हैं, सो ये लोग बाहर ही उसका वेट करते हैं। तभी वहाँ कुछ लोग आते हैं और हाथापाई करने लगते हैं और मिकी और रेचल वहाँ से निकल जाते हैं। और फिर मिकी अपनी आंट सीरा के पास आता है और मिकी सीरा को बोलता है कि उसे उनकी हेल्प की ज़रूरत है। वो अपने डैड के कब्र को खुलवाना चाहता है क्योंकि उसे लगता है कि उसके डैड वहाँ पर नहीं है, क्योंकि जब जब वो उनके कब्र पर खड़ा होता है उसे कोई फीलिंग नहीं आती। और सीरा बोलते ठीक है वो लोग ट्राई करेंगे। वहीं विटनी का भाई स्कूल में अनाउंस कर देता है कि एमा की मॉम का नाम एंजेलिका है। एमा ने यह बात केवल विटनी को बताई थी क्योंकि वो उसकी जीएफ थी। एमा इस बात से नाराज हो जाती है और विटनी एमा को बताती है कि उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था। उसके भाई ने उसे ब्लैकमेल किया कि वो सबको बता देगा कि उसने फेक फॉलोअर्स लिए हैं, इसलिए उसे ये बात उसे बतानी पड़ी। लेकिन एमा विटनी से बात नहीं करना चाहती थी और वो वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद अपने को दिखाते हैं कि डिलन का मेमोरियल होता है और यहाँ पर डॉक्टर केंट और डिलन के डैड भी आए होते हैं। और यहाँ कैन सीरा को बताता है कि हैना उसे डाइवोर्स देना चाहती है और कैन सीरा को हैना को समझाने के लिए बोलता है, बट सीरा बोलते है कि वो उन दोनों के आपसी मामले में नहीं पड़ना चाहती।
खैर, तो मेमोरियल पूरा हो जाने के बाद मार्था डिलन के डैड से मिलती है और पूछती कि वो यहाँ पर क्यों आया। उसके डैड बोलते कि वो उस रात घर गया था, उस रात वो बहुत ज़्यादा गुस्से में था और उसने उसकी आंख में सिगार डाल दिया जिससे उसकी आंखें चली गई। और सेम टाइम में मिकी डॉक्टर केंट से डिलन के बारे में पूछता है और मिकी को भी सारी सच्चाई पता चल जाती है। तभी मिकी यहाँ पर लूथर को देखता है जो उसके डैड की बॉडी को लेकर गया था और फिर मिकी उसका पीछा करते हुए एक बड़े हॉल में पहुँचता है जहाँ उसे सेक्स मिलता है और मिकी को पता चलता है कि सेक्स कोई और नहीं बल्कि डिलन है। डिलन बोलता है कि अभी सच्चाई के बाहर आने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि कोई उसकी परवाह नहीं करता और डिलन बोलता है कि इस बारे में किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। देन अपने को दिखाते हैं कि मिकी बार में वापस आता है बट कुछ लोगों को उस पर शक हो जाता है। तभी यहाँ पर एक लड़की आती है और इसका नाम होता है कैंडी। कैंडी मिकी को जान रही होती है क्योंकि वो एस्ली की फ्रेंड थी और वो मिकी को बोलती है कि उसे यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। कैंडी बताती है कि एस्ली को अमीर लोगों ने खरीद लिया है और अगर वो उसे बचाने की कोशिश करेगा तो वो मारी जाएगी। कैंडी बताती है कि एस्ली एक रूम के अंदर बंद है और ये सब उसकी गलती है, एस्ली उसकी वजह से यहाँ पर फंस चुकी है। यहाँ पर बड़ी नाम के एक आदमी ने उसके फ़ोन को हैक कर लिया था और उसे पता चल गया था कि एस्ली उससे बात करती है, इसलिए उसने उसके फ़ोन का यूज़ करके एस्ली को एक जगह पर बुलाया और उसे पकड़ लिया। जिसके बाद मिकी उस रूम की तरफ जाता है और यहाँ पर मिकी को एक लड़की मिलती है और इसका नाम होता है काइली। काइली मिकी को बताती है कि वो उसके डैड की बहुत अच्छी दोस्त थी और वो उसके डैड को बहुत अच्छे तरह से जानती थी। उनका एबियोना नाम का एक ग्रुप था जहाँ वो बच्चों को प्रोटेक्ट किया करते थे। कैली बोलती कि वो यहाँ से चला जाए और वो प्रॉमिस करती है कि वो एस्ली को बचाकर लेकर आएगी। कैली मिकी को बाहर जाने के लिए बोलती है बट बाहर आते ही कैली के लोग उसे पकड़ लेते हैं क्योंकि कैली को मिकी से केवल ये जानना था कि ब्रैड जिंदा है या नहीं। और फिर वो लोग मिकी को गाड़ी में पकड़ कर ले जाते हैं और फिर मिकी को एक बीच के पास लाया जाता है जहाँ ये लोग मिकी को मारने की कोशिश करते हैं बट मिकी किसी तरह बचकर भाग जाता है। कुछ टाइम बाद आर्थर और एमा मिकी के फ़ोन को ट्रैक करते हुए बीच के पास पहुंचते हैं। यहाँ पर मिकी ने पड़ा हुआ मिलता है और ये लोग मिकी को अपने साथ ले जाते हैं। दूसरी तरफ अपन सीरा को देखते हैं जो अपने घर पर होती है और उसके पास ट्रॉय आता है और ट्रॉय सीरा को बोलता है कि आजकल उसके डैड बहुत परेशान है और उसके मॉम और डैड के बीच दूरियां आ गई हैं और ये सब उनकी वजह से हुआ है, इसलिए वो उनसे दूर रहे। तभी सीरा को हॉस्पिटल से कॉल आता है और फिर सीरा हॉस्पिटल पहुंचती है। यहाँ पर एमा और आर्थर को लगता है कि ये सब बैट लेडी की वजह से हुआ है और फिर ये दोनों बैट लेडी के पास आते हैं और उस पर चीखने चिल्लाने लगते हैं। बैट लेडी बोलती है कि मिकी ने उसकी मदद की और उन्हें भी करनी चाहिए। बैट लेडी इन दोनों को अपने बारे में बताती है और बोलती है कि उसने बैट लेडी नाम इसलिए चुना ताकि कोई भी बच्चा उसके करीब ना आए, पर अब वो दोनों बच्चे नहीं हैं। तभी यहाँ रेचल भी आ जाती है और फिर ये तीनों स्कूल के बॉयलर रूम में आते हैं जहाँ रेचल इन्हें क्लब के बारे में बताती है और फिर ये तीनों क्लब के पास पहुँचते हैं। आर्थर क्लब के अंदर घुसता है और रेचल और रेमो उसे बाहर से गाइड कर रहे होते हैं, लेकिन आर्थर गलती से दूसरे हॉल में पहुंच जाता है जहाँ आर्थर की मुलाकात कैंडी से होती है। कैंडी समझ जाती है कि आर्थर मिकी का दोस्त है और वो एशली के लिए यहाँ आया है। आर्थर बोलता है कि वो एशली के लिए यहाँ आया है और बाहर उसके दोस्त उसका वेट कर रहे हैं। तभी यहाँ पर क्लब के लोग आते हैं और आर्थर को पकड़ लेते हैं और फिर कैंडर रेचल और एमा के पास आती है और उन्हें बताती है कि उन लोगों ने आर्थर को पकड़ लिया है, बट वो लोग एशली और आर्थर को बचा लेंगे, बट इसके लिए उन्हें एक पासवर्ड की ज़रूरत है जो डोर में लगा हुआ है जहाँ एशली को रखा गया है और वो बडी नाम के एक बंदे के फ़ोन में है। जिसके बाद रेचल और एमा क्लब में जाते हैं और एमा बडी को बोलती है कि वो एंजेलिका की बेटी है, जिससे बडी एमा के साथ फ़ोटो लेने लगता है और रेचल उसके फ़ोन से पासवर्ड ले लेती है। जिसके बाद ये दोनों उस रूम के पास पहुंचते हैं, बट तभी यहाँ बडी आ जाता है। उसे इन दोनों पर पहले से शक हो गया था और फिर वो इन दोनों को मारता है। रेचल किसी तरह पासवर्ड इंटर कर देती है, बट बडी इन दोनों को पकड़ लेता है। तभी पीछे से एशली आकर उसे मार देती है। अदर हैंड आर्थर को पकड़कर गाड़ी में डाला जाता है और कैंडी भी इस गाड़ी में चढ़ जाती है और आर्थर को बोलती है कि वो उसकी जान बचाने के लिए यहाँ पर आई है। और फिर इन्हें बीच के पास लाया जाता है और फिर वो बंदा आर्थर को गोली मारने वाला होता है, बट तभी कैंडी पीछे से आकर उस आदमी के सिर पर वार करती है, जिससे उस आदमी की मौत हो जाती है। बट मरने से पहले वो गोली चला देता है और वो गोली सीधे कैंडी को लगती है और कैंडी आर्थर के हाथों में दम तोड़ देती है। आर्थर रोने लगता है, तभी उसे मिकी का कॉल आता है। वही एमा और रेचल एशली को लेकर भागती हैं। तभी यहाँ पर काइली आ जाती है और एमा को गन पॉइंट में ले लेती है और फिर वो लोग एशली को ले जाने लगते हैं। तभी यहाँ मिकी और आर्थर आ जाते हैं और एमा अपने आप को छुड़ाकर काइली को गाड़ी के सामने ढकेल देती है और काइली की मौत हो जाती है। तभी यहाँ ऑक्टोफिश वाला बंदा आता है और इन्हें पता चलता है कि वो अबियोना का ही एक मेंबर है और इतने वक्त से वो इन्हें प्रोटेक्ट कर रहा था। और फिर ये लोग एक जगह पर आते हैं। एशली मिकी को बोलती है कि वो उसे पहले से जानती है। उसके डैड के आखिरी मिशन में उसके डैड ने उसे बचाया था। वो उसके डैड का पीछा करते हुए जंगल तक पहुंच गई थी जहां उसने उसे देखा था, लेकिन कुछ लोगों ने उसे पकड़ लिया और अब वो यहाँ पर नहीं रह सकती क्योंकि वो लोग उसे मार देंगे। और फिर ऑक्टोफिश एशली को किसी सेफ जगह पर भेज देता है। ऑक्टोफिश मिकी को बोलता है कि आज तक उसने उसके डैड से ज़्यादा बहादुर और वफादार इंसान नहीं देखा। और फिर ऑक्टोफिश मिकी को एक लेटर देता है जो उसके डैड का होता है और जब मिकी उसे पढ़ता है तो उसे पता चलता है कि उसके डैड और मॉम एबियोना छोड़ना चाहते थे, पर बैट लेडी ने ऐसा नहीं होने दिया। सो मिकी को लगता है कि उसने उनका एक्सीडेंट करवाया है। और फिर मिकी बैट लेडी के पास आता है और उस पर चीखने चिल्लाने लगता है कि उसकी वजह से उसके डैड की जान चली गई। और फिर बैट लेडी मिकी को एक कमरे में लेकर आती है जहाँ बहुत सारी फोटोज लगी होती हैं और बैट लेडी बताती है कि उसके डैड ने इन सारे बच्चों को बचाया है और वो लूथर नाम के एक आदमी की फोटो दिखाती है जो एक्सीडेंट के वक्त मिकी के डैड को लेकर गया था। तभी यहाँ पर लूथर आता है और बैट लेडी पर हमला करता है और फिर रूम में आग लगाकर भाग जाता है। मिकी किसी तरह बैट लेडी को अपने कंधों में उठाकर बाहर निकालने की कोशिश करता है, बट धुएं की वजह से वो बेहोश हो जाता है। जिसका बाद अपने को दिखाते हैं कि मिकी अपने दोस्तों के साथ होता है, बट उसे नहीं पता वो बाहर कैसे आया और उसे किसने बचाया। मिकी बोलता है कि बैट लेडी उसके डैड के बारे में उसे कुछ बताने वाली थी, लेकिन उससे पहले लूथर ने उसे मार दिया। तभी रेचल बोलती है कि ट्रॉय की मॉम का मैसेज उसके पास आ रहा है, ट्रॉय नहीं मिल रहा है। और फिर रेचल एक पार्टी में पहुंचती है जहाँ ट्रॉय होता है और वो फुल ऑन नशे में होता है। और फिर रेचल ट्रॉय के पास जाती है और उसे बताती है कि उसकी मॉम का बहुत सारा मैसेज आया है, पर ट्रॉय रेचल को बोलता है कि अब उन दोनों का रिश्ता खत्म हो चुका है। और फिर विटनी ट्रॉय के पास आती है और उसे किस करती है।
वह मिकी सोचने लग जाता है कि वो बैट लेडी के घर पर टनल के रास्ते से गया था तो शायद बैट लेडी वहीं से बाहर निकली होगी। और फिर अगले दिन ये लोग टनल के रास्ते घर के अंदर जाते हैं और फिर ये लोग एक जगह पर पहुंचते हैं जहाँ इन्हें बहुत सारी रील्स नज़र आती है। और जब ये लोग उन रील्स को देखते हैं तो इन्हें पता चलता है कि यहाँ बहुत सारे शेल्टर है और वहाँ बहुत सारे बच्चों को डाला गया था और इन्हीं बच्चों में ब्रैड भी होता है। तभी पुलिस आ जाती है और इससे आगे ये लोग वीडियो को नहीं देख पाते। बाद में ये लोग टनल से बाहर आ जाते हैं और मिकी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि वो देखना चाहता था कि आगे क्या होने वाला था। तभी इन्हें विटनी का मैसेज आता है जिसमें वो सबको बताती हैं कि कैसे वो एक लड़की से प्यार करती थी और उसने अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए पैसे दिए थे और ये बात उसके भाई को पता चल गई और उसने उसे ब्लैकमेल किया उस लड़की का सीक्रेट को जानने के लिए और उसने अपने भाई के दोस्त के साथ उसके ब्रेकअप होते ही उसने उसे किस किया और रेचल को समझ आ जाता है कि वो उसके बारे में बात कर रही है। खैर तो डिलन मिकी को बैट लेडी के पास लेकर आता है और मिकी को पता चलता है कि डिलन ने उन दोनों की जान बचाई थी। बैट लेडी बताती कि उन्होंने बहुत सारे बच्चों को बचाया था और उन्हें शेल्टर में रखा था, लेकिन किसी ने पुलिस को जानकारी दे दी और इसी वजह से उसके डैड ब्रैड सारे बच्चों को अंदर लेकर गए। तब उसके डैड सारे बच्चों को जल्दी जल्दी धक्का दे रहे थे, तभी एक कील लूथर के मुंह पर लग गई। इसी वजह से लूथर और उसके डैड के बीच में झगड़ा भी हुआ था। वहीं लूथर का एक छोटा भाई भी था और उसे अस्थमा था और शेल्टर के अंदर रहने की वजह से वो सांस नहीं ले पा रहा था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। इसलिए लूथर उसके डैड के पीछे पड़ा हुआ है और किसी तरह उसके डैड को सबक सिखाना चाहता था, इसलिए लूथर ने उसके डैड का एक्सीडेंट करवाया। और बैट लेडी बोलती है कि उसके डैड मर चुके हैं और जितने भी लोग उसके ज़िंदगी में आए हैं वो सब मर चुके हैं, पर उसके डैड की आवाज़ आज भी उसे सुनाई देती है। और फिर मिकी अपने घर पर आता है और वो अपनी आंट से बोलता है कि उसके डैड मर चुके हैं। और फिर यहाँ मिकी के दोस्त भी आ जाते हैं और फिर ये सारे लोग मिलकर पार्टी करते हैं। तभी मिकी को याद आता है कि बैट लेडी ने उसे बताया था कि उसे उसकी डैड की आवाज़ सुनाई देती है और जब वो लोग स्कूल के बॉयलर रूम में होते हैं तो उन्हें पाइप के जरिए वो लोग ऊपर किसी की भी आवाज़ सुन सकते थे, तो शायद उसके डैड बंकर में कहीं पर है। और फिर ये लोग उस टनल में पहुंच जाते हैं और यहाँ पर एक शेल्टर वेल्ड होता है और फिर ये लोग उसे खोलने की कोशिश करते हैं। वहीं सीरा के पास हैना का कॉल आता है और वो बताती कि उसने उसके भाई के कॉफिन को खुलवा दिया है। और फिर सीरा कॉफिन देखने जाती है और जब सीरा उसे चेक करती है तो वो खाली होता है। मिकी किसी तरह दरवाज़ा खोल लेता है और फिर अंदर जाता है, जहाँ मिकी को उसके डैड ब्रैड नज़र आता है। सो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। सो वीडियो को यहीं रैप अप करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।